यहादसा जितना दर्दनाख है उतना शर्मनाख है। शर्मनाख प्रशासन के लिए वहां की सरकार के लिए। क्योंकि लगातार त्योहारों पर अगर इस तरह की भगदर मचती रहेंगी तो फिर बिहार की राजधानी में कौन त्योहार मनाने के को लेकर डरेगा नहीं 32 लोगों की मौत हो चुकी है, 100 से ज्यादा लोग घायल है और ये जो दो तस्वीरे PMCH में लोग प्रदर्शन कर रहे हैं और दूसरी तरफ भगदर के फॉरण बात की वो तस्वीरे हैं जब त्योहार पर मातन में दूब गए हैं लोग लोग सच धजकर निकलते हैं त्योहारू के दिन की जश्ट मनाएंगे रावण दहन देखने के लिए गए थे गांधी मैदान में, वहां से बाहर निकले तब समझ में आया कोई इंतजाम ही नहीं था लाखों लोग के उपर कितनी पुलिस ये अभी सरकार को जवाब देना है पूरी तरीके से ठीकरा सरकार के तरफ से प्रशासन पर खोड़ा जा रहा है लेकिन सरकारी जवाब देही आखर कहा है दूसरी तरफ पुलिस बल की मौझूदगी में लोगों की प्रदर्शन को देखिए यही मौझूदगी यही व्यवस्था अगर रहती गांधी मैदान के चारों तरफ उन दुरगा पंडालों के चारों तरफ जहां पर लोग बड़ी तादाद में आज के दिन निकलते हैं तो आज ये मनजर नहीं होता पीम सी एच वो अस्पताल है जहां पर घायलों को सबसे पहले पहुचाया गया था इसकी दूरी अगर गांधी मैदान से देखें तो लगभग दो किलोमीटर के करीब होती है और यहां पर उपचार के लिए लोगों को लाया गया 32 लोगों की म गंधी मैदान के निर्माण में बहुत सारे बदलाव लाए गये थे और इसी के हिसाब से बड़े बड़े गेट बनाये गये थे लेकिन उन गेट का फायदा क्या जब उन पर ताले जड़े रहे लोग उनका इस्तिमाल ही न कर सकें पतना में इस वक्त दरद का मंजर है अपना में इस वक्त दर्द का सन्नाटा है, सिर्फ और सिर्फ लोगों की सिस्किया सुनाई दे रही हैं और लोगों का घुसा भी। बच्चे रो रहे हैं, मा रो रही हैं, एक हिपल में जैसे पटना की तस्वीर बदल गई, अब तो मातम है, दर्द का दर्या है। जी हाँ, तस्वीरे पटना के गांधी मैदान की हैं, आप देख सकते हैं कि दर्द का मंजर चारों तरफ है, लोगों के जूते चपल बिखरे पड़े हैं, एम्बुलेंस से लोगों को अस्पताल ले जाया जा रहा है, मरने वालों में जदतर बच्चे और महिलाएं बताई ज रही हैं। इसमें डबे हैं, घायल हुए हैं, एम्बुलेंस भी यहां पर लगा हुआ है, कई लोग, पुलिस की मौजूदगी भी है। सूरत छिप रहा था, महौल खुशनमा था, आतिश बाजी के साथ बुराई के रावन का देहन हुआ था, सिर्फ पटना से ही ने, बलकि आसपास के गाउं से भी लोग रावन देहन देखने आये थे। लेकिन किसी को क्या पता था, कि गांधी मैदान में जिस आतिश बाजी के साथ हर्शो उल्लास का दशहरा मनाया जा रहा था, वो अब मातम में तबदील होने वाला है। फिर तो ऐसी भगदर मची कि रंजो गम का महौल पसर गया। किसी का अपना हमेशा हमेशा के लिए चला गया। तो कई बच्चे भी परिवार से बिछ़ण गया। पतना की इस घटना ने देश को स्तब्ध कर दिया है। सोच कर ही रूंग्टे खड़े हो रहे हैं। उन परिवारों की आखों से आसू रुखने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। जिनके अपने अब इस दुनिया में नहीं रहे। सुजीत कुमार जहा के साथ कुमार अभिशेक पटना आज तक। इक महिला ने तो यहां तक आरोप लगाया है कि वहां पर लाठी चार्ज भी किया गया ताकि लोगों पर काबू पाया जा सके। भगदर से बचने के लिए लाठी चार्ज ऐसा नहीं है कि इस प्रदेश के लिए नया है। तो ऐसा नहीं है कि वहां पर तिल रखने को जगे नहीं है। वहां पर उसके पूरा इलाका आप खाली देख सकते हैं। के पीछे खुद को छेपाने की कोशिश की है। अब अववा वजय वाकई थी भी या नहीं थी ये तो उनकी उच्चस्तरिय जाच में पता चलेगा। लेकिन प्रशासन पर ठीकरा फोड़ने से पहले सरकार को भी अपनी जिम्मेदारी तै करनी होगी। बिहार सरकार के मंद्री कहा है। नितीश कुमार गरीबों के नेता है। उन्होंने न्युक्त किया है अपने हाथों से जीतन राम मांजी को वहाँ पर मुख्यमंत्री बनाया है। लेकिन खुद नितीश कुमार कहा है। प्रदेश की जनता ने उन पर भरोसा करके, उन पर विश्वास करके उन्हें विजय दिलाई थी और उसके बाद बिहार में बदलाव आया, ये सब ने कुबूल किया। लेकिन उस शुरुआती बदलाव के बाद आखिरकार वो रफ्तार थमी और इस तरह के आयोजनों में एक के बाद एक ऐसी ही तस्वीर, ऐसे ही आसू क्यूं देखने को मिलते हैं। ये माना जा सकता है कि हादसों पर किसी का नियंतरण नहीं हो सकता, लेकिन जब भी कोई बड़ी भीड होती है, तो उसके नियंतरण के लिए परियाप्त व्यवस्था की जानी चाहिए। वो व्यवस्था आखिर क्यूं नहीं थी। हम आपको बता दें कि लगातार आज तक पर हम अलग-अलग नेताओं से बातचीत कर रहे हैं। हम एक बात पर वार किया होगा कि बीजेपी नेताओं से हमारा संपर्क हो रहा है, हम कॉंग्रिस नेताओं की प्रतिक्रिया भी आपको दिखा रहे हैं। लेकिन कई मंत्रियों से हम संपर्क करने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। बिहार सरकार के वो मंत्री फोन लाइम पर नहीं आ रहे हैं, हमसे बातचीत नहीं कर रहे हैं। हम उनसे जानना चाहते हैं कि क्या हुआ है। आखिर छुपाने को ऐसा क्या है कि आप सामने आकर जनता को कम से कम एक आश्वासन नहीं दे सकते हैं। कि आपकी तरफ से पूरी कोशिश हुई थी कि एक आश्वासन नहीं दे सकते हैं। कि जनता घबराए न उनकी मदद की हर संभव कोशिश की जाएगी। अगर सरकार की तरफ से प्रयास और आश्वासन की बात ही नहीं होगी तो आखिर जनता को सुकून कैसे मिलेगा ये हादसा क्यूं हुआ है पटना पुलिस पुरानी गलतियों से कोई सबक क्यूं नहीं ले सकी सरकार कोई सबक क्यूं नहीं ले सकी हजारों की भीड को क्यों एक ही गेट से बाहर निकलने के लिए मजबूर किया गया आखिर कैसे एक अफवा की वज़े से इतना बड़ा हादसा हो गया लापरवाही तैयारियों का ना होना नियमों की यंग देखी और भीड को नियंत्रण में रखने की काबलियत का ना होना एक बार फिर हादसे का सबब बना पटना में रावन देहन के बाद वापस लोड़ते हजारों लोगों की भीड एक बार फिर इनहीं लापरवाही की भेट चड़ गई इधर रावन के पुतले की आग ठंडी पड़ी वहें दूसरी तरफ हजारों की संख्या में भीड गांधी मैदान से बाहर निकलने की कोशिश करने लगी इस भीड में बच्चे और बड़ी संख्या में महिलाई शामिल थी चश्मदीदों का आरोप है कि पहले गांधी मैदान से निकलने के लिए सिर्फ एक गेट खोला गया था लेकिन अचानक भीड बढ़ी तो जादा गेट खोले गए चश्मदीदों का आरोप है कि भीड को नियंत्रित करने के लिए कोई इंतजाम नहीं थे सरकारी महकमा नदारत था सडक पर रोश्नी के भी इंतजाम नहीं थे उपर से बिजली के तार के गिरने की खबर ने चिंगारी का काम किया सवाल उठता है कि आखिर प्रशासन को क्यों नहीं भीड का अंदाजा था प्रशासन ने क्यों नहीं भीड को पुलिस के नियंत्रन में पंक्तियों में बाहर निकाला आखिर जिले के बड़े अधिकारी उस वक्त कहा थे अभी पिछले साल छट के वक्त में भी ऐसा ही हाथा हुआ था क्या वज़ा है कि साल के अंदर यही शहर एक और भगदर की द्रास्थी सेहने पर मजबूर हो गया जाहिर है राज्य सरकार और उनके अफसरों को इन सवालों के जवाब देने होंगे कुमार अभिशेक पटना आज तक जब से पटना में भगदर की खबर हमारे सामने आई है और जब से हम लाइव कवरिज आपको दिखा रहे हैं सबसे हमने देख लिया कि पाटले पुत्र से सांसद रामक्रिपाल यादव पहुंच चुके हैं हस्पतालों में जो घायल हैं उनके पास उनका हाल चाल लेने के लिए पूर्व सांसद बीजेपी के सीपी ठाकुर पहुंच चुके हैं लिकिन जो सरकार के मंतरी हैं वो नदारद है, कहां हैं वो क्यूँ नहीं सामने आ रहे हैं क्या जानकारी मिल पा रहे हैं, वो क्या इस डर से नहीं आ रहे हैं कि लोगों का घुस्सा उन पर फूटेगा बिल्कुल श्वेता जो सरकार है और सरकार में जो लोग है मंत्री है वो निशित रूप से इस बात से कही न कहीं सहमे हुए है कि जो जो लोग है वो ज्यादा खफा है क्योंकि ये लगातार तीन साल में ये तिसरी घटना है 2012 में छट के दौरान यही हाथसा हुआ था 2013 में नरेंद्र मोदी के रैली के दौरान गांधी मैदान में बॉंबी स्फोटवा फिर भगदड़ हुई और आज दशहरे के दिन ऐसा भगदड़ हुआ है जिसमें दो भगदड़ तो सिर्फ और सिर्फ अफवा की वज़ा से हाई लेवल इंक्वाईरी किया गया है मगर बावजूद इंतजाम के तौर पर बात की जाये तो वही धाक के तीन पाथ लोग मर रहे हैं अभिशेक आपने संपर्क करने की कोशिश किये हैं उन मंत्रियों से वो कुछ कह रहे हैं अपनी तरफ से फोन पर आ रहे हैं देखे श्वेता ज्यादातर मंत्री इस वक्त पटना में नहीं है जिनसे मेरी बात हो रही है जिनसको हम फोन कर रहे हैं वो पटना में नहीं है कई लोग कह रहे हैं कि वो लोग छेतर में हैं दशहरे के लिए लेकिन सरकार है सरकार के तरफ से सिर्फ एक inquiry की बात आई है high level inquiry की और मुआवजे की इसके अलावा अब तक कुछ नहीं आया है लोगों में गुसा यहाँ काफी ज्यादा है हम ने जगा पे देखा जहां पे यह घटना घटी वहाँ पर लोग गुसे में है और जो हॉस्पिटल है उसके बाहर भी लोग गुसे में हाला कि इससे कहीं न कहीं अस्पताल भी थोड़ा बहुत बादित होता है मगर लोग यहाँ गुसे में और यही वज़ा है कि जो सरकार के लोग हैं वो अभी नहीं आपा रहे हैं और पुर्ग C.M. नितिश कुमार कहां पर है क्योंकि लोगों को मालूम है कि भले जीतनराम माझी मुखेमंतरी हो कि श्वरत यही सब्सक्रा बड़ा सवाल है नितिश कुमार निश्यत्रुप से पटना में ही है अपने घर में होंगे लेकिन जो दो हाद से हुए पिछली बार अगर आपको याद हो तो छटके वक्त भी नितीश कुमार तुरंट सामने आये थे उन्होंने उस वक्त ही प्रिस कॉनFERENCE बुलाया था और जो जो कदम उठाने थे उन्होंने उस वक्त रात को ही किया था लेकिन अभी तक मांजी सरकार की तरफ से ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है कि आखिर सरकार किस तरीके से सामने आई है। लेकिन आजकल निर्मान की वज़े से वहाँ पर ट्राफिक की भी दिक्कत होती है।